नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त HARDEEP SINGH YouTube channel पे स्वागत करता हूँ। <clears throat> और वीडियो है, जैसे कि मुझे कल से ही काफ़ी मैसेज आ रहे हैं कि रोमानिया Schengen में इंटर हुआ या नहीं हुआ। ज़्यादातर लोगों को तो पता चल चुका है, क्योंकि जो लोग रोमानिया आने में इंटरेस्ट रखते हैं तो ऑलमोस्ट उनके पास काफ़ी वे है जो यहाँ की अपडेट लेते रहते हैं, या फिर कनेक्शन है एक दूसरे के साथ, काफ़ी लोगों के साथ, फ्रेंड्स के साथ। सो जैसे कि आपको पता ही था कि कल इनका डिसीज़न था, तो ऑस्ट्रिया ने मना कर दिया है इनके फेवर में कि रोमानिया, काफ़ी रीज़न दिए उन्होंने जो मैं डिस्कस नहीं करना चाहता। और मैंने आपको पहले भी बोला था कि काफ़ी यूट्यूबर या कोई भी बंदा टिकटॉक पे काफ़ी इन चीज़ों को डालकर प्रमोट कर रहे थे कि रोमानिया Schengen में आने वाला है। कोई यूट्यूबर भी थे पहले बोल रहे थे रोमानिया Schengen में आ जाएगा, बाद में बोल रहे थे कि एजेंटों ने रेट बढ़ा दिए, ये हो गया वो हो गया। तो मुझे ये दोगले लोगों की ना कुछ समझ नहीं आती। पहले तो उसी चीज़ को खुद ही बढ़ाते हैं, फिर बाद में उसी चीज़ को एजेंट के ऊपर डालते हैं। तो चलो उनको अपना काम करने दो। तो आ, बात करते हैं ये कि रोमानिया का रिजेक्ट हो गया है Schengen के, Schengen जोन में एंट्री के अकॉर्डिंग जो फॉर्मेलिटीज़ थी, काफ़ी कंट्रियों ने डिसाइड किया कि बहुत से रीज़न है जिस वजह से रोमानिया Schengen में नहीं इंटर हो सकता। तो क्रोएशिया हो गया है, जो लोग क्रोएशिया में रह रहे थे उन लोगों के लिए गुड न्यूज़ है। अभी रोमानिया का एक साल और आगे चला गया ये प्रोसेस, तो अभी नेक्स्ट ईयर इन चीज़ों पे फिर डिस्कस की जाएगी कि जो कमियां इनके रोमानिया के अंदर बताई गई हैं वो अगर उन्हें सही किया जाएगा तो इन फ्यूचर हो सकता है रोमानिया Schengen हो जाए। और जो मैं बात करना चाहता हूँ, देखो मैंने पहले भी बोला था कि आप जहाँ भी आना चाहते हो या आप मूव होना चाहते हो, ये नहीं मैटर कि वो Schengen है या वो, मेरे लिए रोमानिया बहुत अच्छा है, वो Schengen में हो या Schengen से बाहर हो, मेरे लिए ये मैटर नहीं करता। मैं जब से यहाँ आया हूँ मैंने अपनी लाइफ को बहुत अच्छा जिया है। एक बहुत अच्छी कंट्री है, जो जैसा वेदर या जो कुछ भी यूरोप की बाकी कंट्री में वो यहाँ पे मिलता है। रही बात सैलरी की, ठीक है, सैलरी लेवल थोड़ा कम है, पर अकॉर्डिंग टू इंडिया देखा जाए अगर कोई पचास हज़ार भी बचा रहा रोमानिया में तो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि इस आ, आ, समय इंडिया की जो सिचुएशन है, जो हालात है, वो सबको पता ही है। और काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ है इन फ्यूचर आप कुछ भी करना चाहो, कोई बिजनेस करना चाहो तो रोमानिया एक नई कंट्री है और यहाँ पे काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ है। सो फिर से बोलना चाहता हूँ कि रोमानिया अभी Schengen जोन में फिर नेक्स्ट ईयर इन चीज़ों पे आ, फिर से प्रोसेस स्टार्ट होगा शायद। ये हमारा काम तो है नहीं, ठीक है ना। तो सबको बोलना चाहता हूँ, ठीक है, अगर आप लोग आना चाहते हो आए, रोमानिया आए, एक अच्छा कंट्री है। और दूसरी बात है, जिन्होंने Schengen जाना है वो तो ऑलरेडी यहाँ से चले ही जाते हैं, रुकता कौन है। सो जी आए या ना आए, मुझे नहीं लगता जो आने वाले उनके लिए ये मैटर करता है। सो ये एक न्यूज़ देनी थी आपको। और वीज़ा प्रोसेस वही जुलाई का ही चल रहा है, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही है वर्क परमिट में और वीज़ा लगने में। और हाँ, एक बात और करनी थी कि मुझे एक दो दिन पहले किसी ने वीज़ा भेजा था और बोला था भाई चेक करके बताएं। तो किसी ने जलंधर में, जलंधर का कोई एजेंट है, उसने चार पांच लोगों से सारे पैसे ले लिए और उसे फेक वीज़ा लगा के दिया। और इन चीज़ों से थोड़ा बचें, ख्याल करें, अपना वीज़ा वेरीफाई ज़रूर करें, ठीक है, उसके काफ़ी वे है। तो किसी को पैसे देने से पहले ये चीज़ें सब क्लियर कर लें, ठीक है जी। सो फिर इस पे एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा। सो इतनी सी जानकारी आप लोगों को देनी ज़रूरी थी। आपका दोस्त हरदीप सिंह, नमस्कार।